नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, नए रूल के मुताबिक अब पाँच करोड़ रुपए के टर्नओवर पर E-Invoicing को कंपलसरी कर दिया गया है, मैंडेटरी कर दिया गया है। इससे पहले सरकार ने अक्टूबर 2022 में 10 करोड़ रुपए तक का नियम लागू किया था। अब 1 अगस्त से E-Invoice को मैंडेटरी कर दिया गया है। इसके पीछे सरकार ने कारण दिया है कि रेवेन्यू लीकेज को रोकने के लिए और compliance को सख्त करने के लिए सरकार ने यह कदम उठाया है। शुरुआत में 1 अक्टूबर 2022 से सरकार ने ये नियम लागू किया कि 10 करोड़ रुपए से ज्यादा के सालाना टर्नओवर वाले बिजनेसमैन अपने सभी बी टू बी सौदे या खरीद बिक्री पर E-Invoice जारी करेंगे और ये मैंडेटरी कर दिया गया था। बी टू बी वो सौदे होते हैं जो दो कारोबारियों के बीच होते हैं, ना कि कारोबारी और कंज्यूमर के बीच होते हैं। 1 मई 2023 से 100 करोड़ रुपए से ज्यादा जिसका सालाना टर्नओवर है वो कारोबारी, उनके लिए एक और नया नियम लागू कर दिया गया है, जिसके तहत इन कारोबारियों के लिए 7 दिन के अंदर E-Invoice अपलोड करना मैंडेटरी कर दिया गया है। आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे कि ये E-Invoicing क्या होता है, किन लोगों के लिए जारी करना जरूरी है, E-Invoice ना जारी करने पर पेनल्टी क्या लगती है और E-Invoice कैसे जनरेट की जाती है जैसे बेहद जरूरी चीजों के बारे में। सबसे पहले हम जान लेते हैं E-Invoice के बारे में। GST में E-Invoicing एक ऐसा सिस्टम है जिसमें किसी सौदे की या सेल परचेज की एक नॉर्मल रसीद को GST नेटवर्क पर इलेक्ट्रॉनिक तरीके से वेरीफाई किया जा सकता है। GST नेटवर्क का इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल IRP जिसको कहते हैं, ये ऐसी हर एक रसीद के लिए एक यूनिक नंबर या आइडेंटिफिकेशन नंबर इशू करता है और इसी प्रोसेस को E-Invoicing या E-Invoice अंडर GST के नाम से जाना जाता है। E-Invoicing system लागू होने के कारण सभी सेल परचेज की जानकारी ऑनलाइन सरकार के पास तुरंत पहुंच जाती है, जिसके कारण टैक्स चोरी की गुंजाइश लगभग ना के बराबर रहती है। खासकर फर्जी बिल बनाकर इनपुट टैक्स क्रेडिट लूटने वालों पर रोक लगाने के लिए E-Invoicing ने एक अच्छा काम किया है। E-Invoicing पहले किसी ईआरपी या अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की मदद से तैयार की जाती है। इसके बाद उन्हें इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल यानी आईआरपी पर वेरिफिकेशन के लिए अपलोड किया जाता है। यहाँ पर ईआरपी एक नए शब्द का यूज हुआ है जिसकी फुल फॉर्म होती है एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग। इस सॉफ्टवेयर से एक ऐसा मैनेजमेंट सिस्टम बनाया गया है जिसमें किसी भी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन की कई सारी एक्टिविटीज से रिलेटेड डेटा कलेक्ट करना, उसको स्टोर करना, उसको मैनेज करना और जरूरत पड़ने पर उस डेटे को रिप्रोड्यूस करना, रिप्रेजेंट करना भी साथ-साथ किया जा सकता है। E-Invoice system आपको E invoice one dot G S T dot G O V dot in website पर मिलेगा, जिसमें सभी रसीदों से संबंधित डिटेल्स अपलोड होते ही GST पोर्टल और ई वे बिल पोर्टल पर भी ट्रांसफर हो जाते हैं, जिसका फायदा यह होता है कि हमें रिटर्न वन भरने के लिए अलग से एंट्री नहीं करनी पड़ती और इसके साथ ही ई वे बिल का पार्ट ए भी अपने आप भर जाता है। E-Invoice सिर्फ दो बिजनेस के बीच होने वाले सौदों या बी टू बी ट्रांजैक्शंस के मामले में ही लागू होता है। सामान या सेवा दोनों तरह की सप्लाई के लिए इसका यूज किया जा सकता है। जैसे कि मैं पहले बता चुका हूं कि ई इनवॉइसिंग का सिस्टम मेनली टैक्स चोरी को रोकने के लिए बनाया गया है। इसके साथ साथ ये GST के रिटर्न भरने और पहले किए गए जितनी भी सेल परचेज सौदों में किसी प्रकार के बदलाव के बाद रिकंसिलेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करने में भी बखूबी काम आया है। एक बात और जान लीजिए कि GST पोर्टल पर E-Invoice नहीं बनाई जाती। अक्सर लोग गलती से E-Invoice का मतलब GST पोर्टल पर इनवॉइस तैयार करने से लेकर समझने लगते हैं, लेकिन वास्तव में इसका मतलब सिर्फ किसी पहले से ईआरपी या अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर पर तैयार की गई, जनरेट की गई किसी रसीद को GST नेटवर्क से ऑथेंटिकेटेड कर देना है बस। हर रसीद का सत्यापन होने के बाद ही उसके लिए आईआरएन नंबर यानी इनवॉइस रेफरेंस नंबर जारी होता है। E-Invoice के लिए टर्नओवर की लिमिट के बारे में भी बात कर लेते हैं एक बार। पहले 10 करोड़ रुपए से अधिक टर्नओवर करने वाले बिजनेस या कंपनीज के लिए बी टू बी लेन देन में E-Invoice मैंडेटरी थी, लेकिन अब 1 अगस्त 2023 से 5 करोड़ रुपए सालाना टर्नओवर वाले बिजनेस और कंपनीज के लिए ई इनवॉइसिंग मैंडेटरी कर दी गई है। शायद कुछ साल बाद इसे 1 करोड़ सालाना टर्नओवर वाले कारोबार और कंपनीज पर भी लागू किया जा सकता है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कारोबारी बिजनेसमैन या ज़्यादा से ज़्यादा जो ट्रेडर्स हैं वो E-Invoicing के दायरे में आ सकें। यहाँ पर एक बात और समझ लीजिए कि अगर किसी कंपनी के लिए E-Invoice जारी करना जरूरी है और वो ऐसा नहीं करती है तो यहाँ पे जुर्माने का भी प्रावधान किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर सरकार की ओर से निर्धारित टर्नओवर लिमिट वाली कंपनी या बिजनेस E-Invoice system को अपने यहाँ लागू नहीं करता है तो उस पर जुर्माना होगा। जुर्माने में या तो उससे पूरा जो उसका पूरा बकाया टैक्स होगा वो वसूला जाएगा या फिर दस हजार रुपए प्रति रसीद के हिसाब से जुर्माना वसूला जा सकता है। इन दोनों में से जो भी ज्यादा होगा उसका भुगतान उसको करना होगा। इसके अलावा अगर कोई ऐसी रसीद इशू करता है जिस पर आईआरएन नंबर और साइन किया हुआ क्यूआर कोड दर्ज नहीं है तो फिर इसे गलत और इनकम्प्लीट रसीद माना जाएगा और ऐसा करने वाले से पच्चीस हजार रुपए प्रति रसीद के हिसाब से पेनल्टी चार्ज की जाएगी, वसूल की जाएगी। साइन की गई E-Invoice का डेटा ऑनलाइन GST सिस्टम पर अपलोड हो जाता है। ये डेटा एक तरफ तो उस वस्तु या सामान की बिक्री करने वाले सप्लायर के रिटर्न GST आर वन में ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है और वहीं दूसरी तरफ ये डेटा खरीदारी करने वाले के रिटर्न GST आर टू बी या टू ए में भी अपने आप अपडेट हो जाता है। जरूरत पड़ने पर ई वे बिल के पार्ट ए में भी E-Invoice के डिटेल्स का यूज किया जा सकता है, जिसका फायदा ये होगा कि ई वे बिल के पार्ट बी में सिर्फ आपको व्हीकल नंबर डालना है और ई वे बिल सिस्टम अपने आप उस कंसाइनमेंट का ई वे बिल जनरेट कर देगा, उसको तैयार कर देगा। यह था दोस्तों GST E-Invoice से रिलेटेड वो जरूरी इंफॉर्मेशन जो तकरीबन हर बिजनेसमैन को पता होनी चाहिए। कोई क्वेश्चन या सजेशन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। नमस्कार।